तो दोस्तों आपका स्वागत है इसको लेरलाइट में जो लोग ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो उनसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे ताकि जो भी वीडियो में अपलोड करूँगा आपको नोटिफिकेशन के माद दिम से पता च पता है तो इनको जरूर देखें हर एक्जाम में जहां पे भी साइन्स पूछी जाती चाहे एसेसी हो चाहे रेलवे हो ब्यापाम हो कोई भी एक्जाम हो जहां पर साइन्स आता है वहां पर ये कॉश्चन आपके लिए बहुत ही कारगार सिद्ध होंगे तो चलिए स्टार् करते हैं आज का सेशन पहला कॉश्चन देखते हैं पहला कॉश्चन है मारे पास मोनोजाइट निम्न में से किसका आयसक है यानि कि और पूछा जा रहा है तो मोनोजाइट जो है ये होता है थोरियम थोरियम का आयसक होता है मोनोजाइट जैसे कि जो आपका और भी चीज़ होती है न और पूछा जाता है जैसे कि Aluminium का पूछ लिया जाता है लोहे का पूछ लिया जाता है इस तरीके से हर चीज का पूछ लिया जाता है तो ऐसे ही आजकल जो है थोरियम का ज्यादा मार्केट में चला थोरियम पूछा जा रहे ठीक है तो चलिए बात करते हैं मगले कॉशन की कि एक किलो चावल का भार क्या होगा उप्सन दिया है गहरी खान में अधेख होगा उचे परवत पर अधेख होगा समुद्र तल पर सरवादेख होगा और आपका सरवत्र समान होगा ठीक है तो क्या होगा यहां पर अगर हम बा तो धीर धीर ग्रेविटी कम होती है तो ग्रेविटी कम होगी यानि कि बजन भी कम होगा तो खान में यानि कि अंदर जा रहे हैं तो वहाँ भी भी नहीं होगा उचे परवत पर भी अधिक नहीं होता है समुद्र तल पे एकदम सही आंसर है समुद्र तल पे जो है सरवादिक होगा यानि कि या तो देखिए प्रत्वी के सरफेस पे होता है ठीक प्रत्वी के सरफेस पे होता है सबसे ज़्यादा आपका gravity बजन किसी भी चीज का तो समुद्र तल भी जो है सरफेस पे रहेगा तो इसलिए जो है इसका अंसर हो जाएगा option number C समुद्र तल पर सरवा देखोगा चलिए बात करते हैं अगले question की यहाँ पर next question है हमारे पास कि निमलिखित में से कौन जल में आसानी से घुल जाता है तो जल में घुल जाता है आपका nitrogen कौन सा है nitrogen nitrogen बात करते हैं अगला question चिकित्सा सास्त्र का जनक किसे कहा जाता है तो जो चिकित्सा सास्त्र है उसका जनक कहा जाता है Hippocritus को किसको कहा जाता है Hippocritus को जो doctors होते हैं उनको भी इसी चीज़ की सब्च दिलाई जाती है तो यह question में पूछा जाता है कि doctor लोगों को किल्म का ओथ जो है किया करते हैं वो लोग तो भो करते हैं Hippocritus का अब यहां पर अरस्तु जी दिये हुए हैं तो अरस्तु जी जो है बायोलोजी जो है उनके जनक माने जाते हैं जी विग्जान के जनक माने जाते हैं और थियो फ्रेज जो है बनस्पती विग्जान के जनक माने जाते हैं और हिपोक्रेट चिकतसास्त के जनक उनको बोला जात तो चलिए बात करते हैं तारे टिम्टिमाते क्यों प्रतीत होते हैं तारों की दूरी के कारण तारों की चमक के कारण तारों के प्रकास के वायू मंडली अपवर्तन के कारण या तारों के रंग के कारण तो यही है option number sees the right answer इतने दूर होते हैं कि उनका प्रकास जब आता है र ठीक है हिड्रोजन गैस से भुदारा जब प्रत्रवी से चांध पर ले जाता है तो क्या होगा देखे जब प्रत्रवीआ पर अपने रच्छे हा और दाव अलग होगा जब यहां पर जाकर कि होगा कि वहां पर 12 बिशट जाएगा क्यों ठीक है फट जाएगा ठीक चलिए बात करते हैं बात कर्न करते है अगले कोश़न की यहां पर तो एलेक्टरॉन की कि खोच और धर फोड यहां पर ऐसा है रिक भौती तेजी में थर-धर भागते रहते हैं और उनको जो है थाम के रखना पड़ता है क्या करके रखना पड़ता है थाम के रखना पड़ता है तो जीजे थांसन ने एलेक्ट्रॉन की खोज की थी और रदर फोर्ड ने क्या किया था रदर फोर्ड ने भी एक सोने की पतली प्लेट ली थी उसको अलफा करों की बहुचार की तो उन से उनको यह पता चला था कि alpha करण जो है कुछ मुड़ जाती है कुछ सीधे चली जाती है इस तरीके से चीजे उन्होंने बताई थी alpha beta gamma 3 करण यह सब चीजे बताई थी जो मैंने आपको पिछले पार्ट में डीटेल में बताया हुआ है तीक अब आपका question यह है यहाँ पर next question है हमारे पास की एक lift में एक समान वेग से उपर जा रही हो तो उसमें इस्तित व्यक्ति का भार क्या होगा देख ये question को थोड़ा ध्यान से समझेगा lift वाला question है आप डारेक्ट आक मुंद के सको नहीं लगा सकते यहां पे एक word आया हुआ है एक समान वेग से ठीक है तो अगर देख इसका अंसर पर बताता हूँ कि आप परिवर्तित रहेगा यानि कि जो भार है वह ये एक समान क्योंकि वेग से जा रहा है लेकिन यही question अगर change हो जाता है कि एक lift में एक व्यक्ति एक समान तोरान से उपर अगर जा रहा है तो उसमें क्या होगा एक समान तोरान अगर एक समान तोरान सब्द आ गया acceleration word आ गया कहीं भी तो जब lift में आप उपर जाओगे तो आपको भजन लगेगा कि मेरा भजन बढ़ गया है और एक समान acceleration से अगर वो नीचे आएगा तो क्या होगा आपको लगेगा कि आपका भार जो है घट गया हलका प्रतीत करेंगे ठीक है और अगर डोरी टूट जाती है तो zero gravity आप बिलकुल free घूमने लगेंगे आप ऐसा महसूस करने लगेंगे ठीक है तो चलिए अगला question जीव द्रव के प्रतक करन एवं सयोजन से संबंधित वनस्पती विज्ञान की साखा कहलाती है यानि कि जीव द्रव की बात की ज होड़ते हैं अभी aqua culture aqua नाम आ रहा है यानि कि पानी से related कुछ चीज होगा बच किया क्या टीसू कल्चर तो टीसू कल्चर जो है आपका जीव द्रव के प्रतक करने में सयोजन से समधित जो है साका है इसमें जीव द्रव के बारे में चीज़ें डिसकस की जाती है तो टी यौगिक hydrogen के दो oxygen के इस तरीके से जो है यह मिलके बना होता है तो इसलिए यह भी बिरंजक चुन जो भी है यह भी एक आपका यौगिक के अंतरगत आ जाएगा चलिए बात करते हैं मगले question की कि परमाडू घरी निम्न प्रभाव के अंतरगत कार करती है निकि परमाडू घ question की कि गैसों की स्यानता ताप बढ़ने पर क्या होती है तो गैसों की स्यानता की बात करें तो गैसों की स्यानता अगर ताप आप बढ़ाते हो तो बढ़ती जाएगी गैसों की स्यानता ताप बढ़ाने पर बढ़ती है ठीक है कारने लाइट किसका इस के देखिए मैंने ब ठंडे देशों में जीलों के जम जाने के पस्चात भी जली जनतु जिन्दा रहते हैं क्योंकि अब देखिए जील उपरी सत्य जम जाती है लेकिन उसके नीचे पानी ही रहता है क्योंकि वहाँ पर वर्फ के नीचे जो है टेंपरेचर 4 डिगरी सेल्सियस होता है ठीक है जहा बारी जल एक प्रकार का क्या है नाफिक रेक्टर बगैरा में सब चीजों को यूज कीा जाता है भारी जल यानि की दी d2o ठीक है भारिजल यानि की d2o तो क्या सीखलक का काम करता है मंदक का काम करता है isk का काम ईधन का काम नष्सक तो है नहीं सीखलक भी नहीं है इसकांसर हो जायगा मंदक और सीखलक के रूप में क्या काम किया जाते हैं ग्रेफाइड भगेरा की जो है लिक्वीट फॉर्म में सोडियम इन सब चीज़ों को दिया जाता है जो किसी दलग का काम करता है ठीक है और मंदक के रूप में डीटी हो का यूज यूज किया जाता है बात करते हैं अगले कॉस्चन की की बल गुरान फल है किसका बात करते हैं यहां पर अगले कॉस्चन की तो question है हमारे पास कि महलत जो AIDS होता है ठीक है AIDS की बात की जा रही तो वो किस से होता है तो AIDS जो होता है आपका वाइरस से होता है तो इसका answer हो जाएगा वाइरस ये फंगस से नहीं होता वैक्टीरिया से भी नहीं होता है यह वायरस एक वायरल डिसीज के अंतरगत आता है चलिए बात करते हैं अगले कॉस्चन की की अनुवान सिक्ता एवं जो है विभिनिता के बारे में जानकारी देने वाली बनस्पती बिग्यान की साखा को क्या कहा जाता है तो बनस्पती बिग्यान की अग में से किस तत्तो को भविष्य का इधन कहा जाता है तो भविष्य का जो इधन कहा जाता है वो कहा जाता है हाइड्रोजन को किसको कहा जाता है हाइड्रोजन को भविष्य का इधन भी कहा जाता है फ्यूचर में हम हाइड्रोजन को यूज कर सकते हैं बात करते हैं आप अगले करें तो होता है सामान तुरान सामान तुरान से जो है वो नीचे गिरती जाती है ठीक है सामान तुरान से नीचे गिरती जाएंगी क्योंकि सामान तुरान रहेगा अगर सून में कोई भी चीज नीचे आती है तो ये चीज आपको याद रखना है चलिए ठीक है तो अब बात करते हैं अगले कॉस्चन की यहाँ पर तो यहाँ पर देखिए कॉस्चन जो है हमारे पास समाप्त होते है तो यह वीडियोस आप देखिए क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट कॉस्चन है तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जादा स्यादा वीडियोस को देखिए लाइक कीजिए कमेंट कीजिए और यह हमारा फेस्बूक पेज है www.facebook.com इसको भी लाइक कीजिए तो जादा स् कॉस्टन्स आप लोगों से पूछे हैं तो चलिए मिलते हैं अगले पार्ट में थैंक यू